दिन पानी में उबाल कर पी लो, पूरी जिंदगी आपको शुगर की बीमारी, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग और दिल से जुड़ी बीमारियां नहीं होंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा जबरदस्त चमत्कारिक घरेलू नुस्खा लेकर आए हैं और उसको बनाने की विधि के बारे में बताएंगे, जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर को बहुत तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं, अपने शरीर की रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप इसका सेवन करते हैं तो आपको डायबिटीज कभी नहीं होगी। इस शुगर की बीमारी का आपको जीवन में कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। और दोस्तों, ना ही आपका कभी बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा और ना ही आपके हार्ट में कभी ब्लॉकेज होगी या शरीर के किसी भी हिस्से में ब्लॉकेज होगी और आपका दिल भी मजबूत हो जाएगा और आप बिल्कुल निरोगी बन जाएंगे। दोस्तों, kadu सुनते ही हंसी आ जाती है। अक्सर मोटे लोगों का मजाक उड़ाने के लिए और छोटे बच्चों को हम प्यार से kadu कह देते हैं। दोस्तों, इसे कांसी फल भी कहा जाता है। ज्यादातर लोग इसे खाना पसंद नहीं करते और न ही ये कोई बहुत अधिक महंगी सब्जी है कि हम इस पर अधिक ध्यान दें, पर ये होता बहुत अधिक लाभकारी है। दोस्तों, ये गुणों की खान है। प्रकृति ने अपनी इस गोल मटोल then में कई तरह के औषधीय गुण समेटे हैं। इसका सेवन स्वास्थ्यवर्धक माना जाता है। और दोस्तों, यदि आप इसका सेवन कुछ दिन लगातार करेंगे तो आपको पेट से लेकर दिल तक का कोई भी रोग नहीं होगा। और ना सिर्फ ये रोग ठीक होंगे, बल्कि दोस्तों ये आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को भी बढ़ाएगा और साथ में आपके ब्लड को भी साफ करेगा, जिससे कि आप इन सब बीमारियों से बचे रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस चमत्कारी gharelu nuskhe को बनाने के लिए जो मुख्य सामग्री है उसके बारे में। दोस्तों, इसकी जो मुख्य सामग्री है वो है मुट्ठी भर ताजा kadu के बीज। दोस्तों, आज तक आपने kadu का प्रयोग किया होगा, लेकिन kadu के बीजों का प्रयोग बहुत कम किया होगा। दोस्तों, ये kadu के बीज ही हैं जो हमारे शरीर के लिए एक रामबाण औषधि की तरह काम करते हैं और ये विटामिन और मिनरल की खान है और हमारे शरीर को वो सभी तत्व दे देते हैं जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता होती है और जिससे हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है और जिससे हमारा पाचन तंत्र मजबूत होता है। और यदि हमारा पाचन तंत्र मजबूत होगा तो हमें पेट से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा। और यदि हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत होगा तो दोस्तों हमें कोई भी वायरस और कोई भी बीमारी नहीं लग पाएगी। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि आपने कैसे करना है इन kadu के बीजों का प्रयोग ताकि आपको सबसे अधिक फायदा मिले। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए मुट्ठी भर ताजा kadu के बीज और एक गिलास पानी। अब जानते हैं इसको बनाना कैसे है। दोस्तों, आपने सबसे पहले एक बर्तन को लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है। अब इसमें एक गिलास पानी को डाल देना है। अब इसमें जो ताजा kadu के बीज आपके पास थे उनको भी डाल देना है और उनको उबलने देना है। जब ये थोड़ी देर उबल जाएं तब आपने आग को बंद करना है और इनको अच्छी तरह से मसल देना है और फिर आपको थोड़ी देर के लिए इनको उबालना है, सेम ऐसे ही जैसे कि आपने पहले उबाला था। और अब आप गैस को बंद कर दें और इनको ठंडा होने के लिए रख दें। और दोस्तों 15 मिनटों के बाद आपका ड्रिंक तैयार है और आपने इसका बिना छाने ही सेवन करना है, यानी आपने ये पानी भी पीना है और इन kadu के बीजों को भी खाना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपका शरीर मजबूत बन जाएगा। कोई भी बीमारी पेट से लेकर दिल तक की आपको कोई भी बीमारी छू नहीं पाएगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही इस नुस्खे का, इस ड्रिंक का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।